स्वागत है आप सभी का एक और न्यू वीडियो पर। देखिए 10th और 12th के बोर्ड एग्जामिनेशन एक से दो दिन में स्टार्ट हो जाएंगे एंड उम्मीद है कि आप सभी की तैयारियां पूरी हो गई होंगी, आप सभी फॉर्म में होंगे। काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे कि बोर्ड एग्जामिनेशन में हमें क्या पहन के जाना चाहिए, तो बोर्ड एग्जामिनेशन के Dress Code के ऊपर मैं वीडियो कवर कर चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन से चेक कर सकते हैं। आज के वीडियो में बात करेंगे अपन कि बोर्ड एग्जामिनेशन में क्या क्या चीज़ें आपको अपने साथ रखनी चाहिए, क्या चीज़ें आप रख सकते हो एंड क्या चीज़ें बैन होती हैं। क्योंकि काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे कि बोर्ड एग्जामिनेशन के सेंटर पर हम जाएंगे तो क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हमारे पास होनी चाहिए, क्या नहीं होनी चाहिए। सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको आगे देता हूँ, वीडियो में एंड तक बने रहिए। नहीं तो सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन आइकन ऑन करके रखिएगा। बोर्ड एग्जामिनेशन से जुड़ी सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको यहाँ पर दी जाएंगी। अब देखिए एग्जाम के दिन जब आप अपने एग्जाम सेंटर पर जाओगे तो कुछ चीज़ें तो इतनी ज़रूरी होती हैं जो कि अगर आपके पास नहीं हुई तो आपको एग्जाम सेंटर पर एंट्री नहीं दी जाएगी। एंड कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि आपके पास पाई गई तो आपके ऊपर चीटिंग का केस भी बन सकता है। इस कारण से ये समझना ज़रूरी है कि क्या आपके पास होना चाहिए, क्या आपके पास नहीं होना चाहिए। अपन स्टार्ट करते हैं उन चीज़ों से जो कि आपके पास होनी चाहिए। फर्स्ट एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि आपको अपने साथ रखनी है वो है आपका एडमिट कार्ड। एमपी बोर्ड ने आप सभी का एडमिट कार्ड जारी कर ही दिए थे, आप सभी के स्कूल से आपको प्रोवाइड किए गए होंगे, उनके ऊपर प्रिंसिपल का सिग्नेचर होना भी जरूरी है। एंड अगर आपने प्राइवेट फॉर्म भरा हुआ है तो सिग्नेचर की आपको जरूरत नहीं है, आपको अपना एडमिट कार्ड बस हार्ड कॉपी के फॉर्म में रखना है। एंड आपको पता ही है इस बार जो एडमिट कार्ड आया है उसके ऊपर एक क्यूआर कोड भी आया है, तो बिना एडमिट कार्ड के आपको एंट्री दी ही नहीं जाएगी। एग्जाम सेंटर पर उस क्यूआर कोड को स्कैन किया जाएगा, एमपी बोर्ड का खुद का एक ऐप है, स्कैन करने के बाद ही आपको अंदर एंट्री दी जाएगी। साथ में आपको अपने पास एक आईडी प्रूफ भी रखना है, आप चाहें तो आधार कार्ड रख सकते हैं, क्योंकि इनकेस अगर कोई गड़बड़ होती है, आपका क्यूआर कोड स्कैन नहीं होता है, अगर उनको कोई डाउट होता है तो वो आपका जो आईडी प्रूफ है उसको देख के आपको एंट्री दे देंगे। तो एडमिट कार्ड के साथ एक आईडी प्रूफ जरूर से रखिएगा, या फिर आपके स्कूल का आईडी कार्ड बना हुआ है तो आप उसको पहन के भी जा सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ की बात करें तो वो होते हैं स्टेशनरी आइटम। इसमें आपके पेन आ जाते हैं, पेंसिल आ जाती है, इरेजर आ जाती है एंड वो सारा सामान आ जाता है जो कि आप एग्जाम में यूज़ करोगे। ये सारी चीज़ें आप अपने हिसाब से रख सकते हो कि कौन से पेन आप यूज़ करते हो, किस कंपनी के करते हो, मैथ्स वगैरह में कौन से इंस्ट्रूमेंट आपके यूज़ होंगे। एंड पेन्स की बात करें तो आपको ब्लैक पेन भी रखना है, ब्लू पेन भी रखना है एंड मिनिमम तीन से चार पेन जरूर से रखिएगा, जिससे कि पेन अगर काम नहीं करता है तो आपको इधर उधर किसी से मांगना ना पड़े। अभी स्टेशनरी का सामान रखना तो जरूरी है, पर ये जो सामान है वो आप किस में रखोगे? क्या बॉक्स वगैरह वहाँ पर रख सकते हो या फिर जो पाउच आते हैं क्या उसमें आप सामान रख सकते हो? तो देखिए मैं आपको यही एडवाइस दूंगा कि बॉक्स पाउच वगैरह आप मत रखिएगा, क्योंकि जो एग्जामिनर होते हैं जो वहाँ पर ड्यूटी कर रहे होते हैं वो इनको ओपन करके चेक कर सकते हैं। तो अगर आप पेंसिल बॉक्स रख रहे हो या फिर पाउच वगैरह रख रहे हो तो उसमें कुछ भी रिटर्न फॉर्म में नहीं होना चाहिए, किसी भी तरह की कोई चिट्स वगैरह नहीं होनी चाहिए। एंड मैं तो आपसे यही कहूँगा कि जो भी सामान है वो आप अपनी पॉकेट में रख सकते हैं, या फिर ज़्यादा सामान है तो आप बॉक्स वगैरह में रख सकते हैं। बॉक्स में भी ध्यान रखिएगा जो ज्योमेट्री बॉक्सेस आते हैं वो आप नहीं रख सकते हैं, उनमें आपने देखा होगा कुछ मैथमेटिक्स की चीज़ें दी हुई होती हैं, तो वो भी बोर्ड एग्जामिनेशन में आप नहीं रख सकते हो, उसमें आपको सामान नहीं रखना है। इंस्ट्रूमेंट आप रख सकते हो जो कि ज्योमेट्री में यूज होते हैं। काफी बच्चे पूछ रहे थे कि हम व्हाइटनर रख सकते हैं, कोई मिस्टेक हो जाती है उसके ऊपर हम व्हाइटनर यूज कर सकते हैं। तो देखिए बोर्ड एग्जामिनेशन की कॉपी में आपको व्हाइटनर यूज नहीं करना चाहिए, क्योंकि व्हाइटनर से आपकी कॉपी खराब भी हो सकती है। एंड एमपी बोर्ड की तरफ से यह नियम आया है कि अगर आपकी कॉपी में कोई भी खराबी पाई गई तो आगे वो चेक होगी नहीं, तो व्हाइटनर का यूज आप मत कीजिएगा। नेक्स्ट बात करते हैं अपन वाटर बॉटल्स की, यानी कि पानी के बॉटल्स की। तो पानी के बॉटल आप रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, पर वो ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए, उसमें कुछ भी चीज़ें रिटर्न फॉर्म में नहीं होनी चाहिए। ये सारी चीज़ें वहाँ पर चेक की जाती हैं। पानी रखने में कोई बुराई नहीं है, वैसे तो आपके सेंटर पर भी पानी की अरेंजमेंट की जाती है, पर आप बाहर पीने जाओगे उससे आपका टाइम ही वेस्ट होगा। इससे अच्छा यही है कि अपना पानी आप अपने पास ही रखिए। इसके बाद एक चीज़ में और बच्चों को काफ़ी ज़्यादा डाउट होता है कि एग्जाम में हम राइटिंग पैड रख सकते हैं या फिर नहीं रख सकते हैं। तो देखिए मैं आपको बताऊँ, अगर आप किसी प्राइवेट स्कूल में जा रहे हो एग्जाम देने तो वहाँ की जो बेंचेस होती हैं वो तो अच्छी होती है, वहाँ पर आपको पैड की ज़रूरत नहीं है। बट अगर आप किसी गवर्नमेंट स्कूल में जा रहे हो तो वहाँ की कंडीशन का अपन कुछ नहीं कह सकते, हो सकता है कि वहाँ की बेंचेस खराब हो, तो आप अपना पैड रख सकते हो। पर पैड में भी कंडीशन होती है, कुछ भी रिटर्न फॉर्म में नहीं होना चाहिए, ट्रांसपेरेंट हो ना हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, पर आपका जो राइटिंग पैड है उसके ऊपर किसी भी तरह का पेपर नहीं चिपका हुआ होना चाहिए, किसी भी तरह का पेन का मार्क नहीं होना चाहिए। ये सारी चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी, तभी आप अपना राइटिंग पैड रख सकते हो। नेक्स्ट चीज़ की बात करें तो वो है हैंकी। आपको अपने पास एक हैंकी ज़रूर से रखना है, क्योंकि हो सकता है कि बोर्ड एग्जामिनेशन का पेपर देख के आपके पसीने छूट जाए। खैर मजाक कर रहा था, आपको सर्दी वगैरह हो सकती है, आपको छींक वगैरह आ सकती है, तो ऐसे कंडीशन में आपके पास एक हैंकी होना चाहिए। एंड उसमें भी सेम कंडीशन है, उसमें किसी भी तरह की कोई चिट्स नहीं होनी चाहिए, कुछ भी रिटर्न फॉर्म में नहीं होना चाहिए। व्हाइट है तो और भी अच्छा है, या फिर कोई भी हैंकी आप अपने पास रख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। अब हैंकी की बात हो रही है तो मैं आपको मास्क का भी बता देता हूँ कि आप मास्क पहन सकते हैं या फिर नहीं पहन सकते हैं। अगर आपको सर्दी है, इस टाइप की कोई भी डिसीज़ है, तो आप मास्क पहन सकते हैं। मास्क में भी कोई रोक टोक नहीं होती है। तो और भी अच्छा है कि आप मास्क पहन के एग्जाम दे रहे हो, जिससे कि आपका जो इन्फेक्शन है वो इधर उधर नहीं होगा। तो मास्क पहनने में कोई भी दिक्कत नहीं है। अब आती सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि आपके पास होनी चाहिए, अगर आपके एग्जाम रूम में टाइम देखने की व्यवस्था है, घड़ी वगैरह है तो तो अच्छी बात है, पर आपको अपने साथ एक घड़ी ज़रूर से रखनी है। वो जो आपकी रिस्ट वॉच है वो एनालॉग होनी चाहिए, यानी कि उसमें कांटे होने चाहिए। किसी भी तरह की डिजिटल वॉच आप नहीं पहन सकते हो, किसी भी तरह की स्मार्ट वॉच आप नहीं पहन सकते हो। इस तरह की वॉचेस अगर आपने पहनी है फिर कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट आपके पास पाया गया तो आपके ऊपर फाइन भी हो सकता है, आपके ऊपर चीटिंग का केस भी बन सकता है। तो वॉच आपको सीधी सादी सी पहननी है जो कि बस टाइम दिखाए। एंड इस कारण से भी जरूरी है क्योंकि बोर्ड एग्जामिनेशन में आपको टाइम मैनेज करना होता है। जब आप टाइम देखोगे ही नहीं तो आप मैनेज कैसे करोगे। तो रिस्ट वॉच आपके पास होनी चाहिए। अब काफ़ी बच्चे पूछते हैं कि एग्जाम सेंटर पर हम अपना बैग रख सकते हैं क्या, बैग रखने की वहाँ पर परमिशन होती है, क्योंकि ये जो सामान है वो हमें बैग में ही रखना पड़ेगा, बैग में ही कैरी करना पड़ेगा। तो देखिए मैं आपको यही एडवाइस दूंगा कि बैग वगैरह आप ना रखें तो ज़्यादा अच्छा है। बाकी अगर आपके पास बैग है, सामान आपको रखना है, कैरी करना है उसमें, तो एग्जाम सेंटर पर भी बैग रखने की अरेंजमेंट की जाती है, पर ये ज़रूरी नहीं है कुछ सेंटर पर हो कुछ पे ना हो। फिर आपकी जो बैग की रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो आपकी खुद की होगी। बैग कहीं भी इधर उधर होता है फिर उसमें कोई कुछ नहीं कर सकता है। तो बैग रखना ना रखना आपके ऊपर है, आप चाहें तो अपनी गाड़ी के डिग्गी में भी बैग रख सकते हैं। अब बात ये आती है कि अगर हम गाड़ी से आ रहे हैं तो उसकी जो चाबी वगैरह होती है वो हम रख सकते हैं नहीं रख सकते हैं। तो बाइक स्कूटी की कीज़ आप अपने पास रख सकते हो, पर उसमें कोई भी कीचेन नहीं होना चाहिए। काफ़ी बच्चे ये भी पूछते हैं कि हम अपने साथ पर्स रख सकते हैं, उसमें पैसे रख सकते हैं। तो देखिए पर्स आप नहीं रख सकते हो, पर अगर आपको पैसों की ज़रूरत है, आपको कैश रखना है तो आप कैश रख सकते हो, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। बस पैसे एग्जामिनर को देने मत रखना कि 500 का नोट हम उसे देंगे वो हमें पास कर देगा, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। पैसे आप रख सकते हैं, कहीं कोई परेशानी नहीं है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई दी है, क्या रखनी चाहिए क्या नहीं रखनी चाहिए। बाकी और भी चीज़ें होती हैं, जैसे आपका फ़ोन हो गया, नोट्स हो गए, पेजेस वगैरह हो गए, ये सारी चीज़ें आपको नहीं रखनी चाहिए। ये तो कॉमन सेंस होता है कि क्या रखना है क्या नहीं रखना है। इंपॉर्टेंट चीज़ें मैंने आपको बताई दी हैं। अभी भी आपको कोई डाउट आता है कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप मुझसे इंस्टा पर डीएम करके बात भी कर सकते हैं।